तमीज में बात कर, तमीज में। आ गई तेरी गुंडागर्दी, यही गुंडागर्दी दिखाएगा। भाई Rajat Dalal और Digvijay तो पहले ही एक दूसरे के ऊपर भरे पड़े थे, पर अब एक बात तो भाई लागू ज़रूर होती है कि इन लोगों ने जो है अपना नफरत निकालने के लिए एक दूसरे के ऊपर जो है इनको चांस मिल गया, और ये चांस जो है ज़्यादातर मिला है Rajat Dalal को। Rajat Dalal को बड़ा ही गुस्सा था Digvijay के ऊपर, और Digvijay ने की भी बात ऐसी है, और Digvijay के ऊपर बाकी लोग तो मतलब कि उसको सपोर्ट तो नहीं कर रहे, बट उसको रोक रहे हैं, दूर लेके जा रहे हैं, because जो उसने भाषा का प्रयोग किया है वो भाषा जो है किसी भी नज़र में किसी के लिए भी सही नहीं है। जैसे कि Vivian Dsena भी काफ़ी ज़्यादा भड़के, इतना ज़्यादा Vivian Dsena को भड़कते हुए कभी भी देखा नहीं है। ऑफ कोर्स भाई बहुत ही गंदी भाषा का प्रयोग जो है वो Digvijay ने जो है ईशा के लिए किया है, जो कि सही नहीं है। और यही बात बोली ना कि औरतों के लिए तो ऐसी बातें करेगा, और Digvijay ये क्या बोल रहा है, पागल है क्या, मैंने क्या वो थोड़ी ना बोला है, मैंने तो उसने पहले बोला है। ये भाई इसका तकिया कलाम है, ये जब भी कुछ बात बोलता है ना तो आप लोगों ने एक चीज़ नोटिस की होगी कि Digvijay जो है बार-बार इस चीज़ को लड़ाई में वो करता है कि मैंने बोला ही नहीं, वो उसने बोला है पहले, मैंने बोला ही नहीं, उसने बोला है पहले। ऐसे कैसे हो सकता है? हालाँकि हम लोग इस वक्त जज करने वाले कोई नहीं बनते हैं, जो भी प्रोमो दिखाया गया है वो क्लियर प्रोमो है ही नहीं, इसमें किसने पहले बोला है किसने पहले नहीं बोला है ये हमको इस अब तक कुछ भी इस चीज़ का आइडिया है नहीं, और इसका आइडिया हमको कब आएगा जब हम लोग पूरे क्लियर तरीके से जो है एपिसोड देखेंगे, और एपिसोड में ही हम लोगों को पता चलेगा। पर जो भी है भाई अपने हाथ तो जो है वो सेक लिए हैं Digvijay के ऊपर जो है Rajat Dalal ने, और अविनाश ने भी सेक लिए हैं, और अविनाश ने पहले चार्ज किया, और यहाँ पर Digvijay के ऊपर जो है इवन Rajat Dalal ने पहले चार्ज किया, जो कि प्रोमो पे दिखाई दे रहा है। कॉलर एक दूसरे का पकड़ लिया गया है। आप लोग अगर मुझे कंटिन्यूसली फॉलो करते हैं तो आप लोगों को पता ही है कि भाई मैं मतलब कि आप लोगों को मैंने पहले ही जो है इस लड़ाई के बारे में बता दिया था, और बहुत सारी ऐसी भी फेक चीज़ें थी कि भाई इन तीनों के लिए जो है कन्फेशन रूम खोल दिया गया है, इनको बाहर निकालने की बातें हो रही है, उसकी भी मैंने आप लोगों को क्लैरिटी दी थी। पर एक लड़की के ऊपर अगर ऐसी बात की गई है, और बात क्योंकि ये प्रोवोकिंग शो है, तो एक बस पूछना चाहूँगी कि ये प्रोवोकिंग शो है, एक लड़की के ऊपर ये बात की गई है और उसके बाद इतना ज़्यादा एग्रेसिव जो है वो लड़की तो नहीं हुई है, बट उसके साथ वाले जिन्होंने उसके साथ एक रिश्ता जोड़ा है वो लोग इतने ज़्यादा एग्रेसिव हो गए हैं कि उन्होंने हाथापाई की है, उन्होंने कॉलर पकड़ा है और मतलब कि इतने ज़्यादा फिजिकल हो चुके हैं, तो क्या ये जस्टिफाइड है? क्या ये कर सकते हैं इस शो में, इस मतलब कि नेशनल टीवी पे ऐसी चीज़ें कर सकते हैं कि करना अलाउड है? क्या सच में इसके ऊपर बिग बॉस को कोई एक्शन नहीं लेना चाहिए अगर ये आज तक की सबसे बड़ी लड़ाई मानी जा रही है? अभी Digvijay ने कुछ तो ऐसी हरकत की होगी ना कि भाई सब लोग उसके ऊपर चढ़ गए हैं, अभी वो बेचारा तो है नहीं, सिंपैथी तो उसको मिलेगी नहीं, चाहे कहीं और से मिल जाए, पर मेरे चैनल से नहीं मिलेगी, क्योंकि अगर कोई ऐसा बदतमीज़ी किसी लड़की के साथ करता है, जो कि अभी तक पता नहीं कि क्या बदतमीज़ी है, बदतमीज़ी डेफिनेटली होगी, तो अगर की गई है बदतमीज़ी और डेफिनेटली की गई है, तो उस बंदे को इज्जत करना मेरे मुंह से तो भाई होगा नहीं और मैं करूँगी भी नहीं। जो बदतमीज़ी जो है औरतों के साथ करेगा, बड़े लोगों के साथ करेगा, बदतमीज़ियाँ करेगा एक गेम के चलते हुए, उसको अपने दायरे में रहना आना चाहिए। क्या कहते हैं आप लोग, बताइए ज़रूर। इसी के साथ मैं लेती हूँ इजाज़त, नमस्कार।